इस तरह के नाश्ते को देखकर किसके मुंह में पानी ना आ जाए। आपके मुंह में भी पानी आ रहा होगा और मेरे भी मुंह में पानी आ जाता है फ्रेंड्स जब मैं इसे बनाती हूँ तो। अक्सर मेरे घर में रोटियां बच जाया करती थी, मुझे ही खाने पड़ते थे। बच्चों को एक पसंद नहीं है तो सब्ज़ी पसंद नहीं है, हस्बैंड को basi roti पसंद नहीं है। तो मैंने एक रास्ता निकाला और इस तरह से मैंने एक नाश्ता तैयार किया। तो चलिए हम बनाते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने गैस के ऊपर एक पैन चढ़ा दिया है और इसमें मैं एक छोटे चम्मच ऑयल डालूँगी और मैंने लिया है एक egg और इस egg को मैं पैन में तोड़कर डाल दूँगी। तो हमें इसका एक पोच सा तैयार करना है फ्रेंड्स। तो मैं egg को तोड़कर डाल देती हूँ, ये देखिए। और हमें इसे वन साइड से ही पकाने हैं, दोनों साइड से नहीं पकाने हैं हमें इसे। इसमें मैंने थोड़े से जीरे और काली मिर्च का पाउडर स्प्रिंकल कर दिया है और साथ ही हम इसमें चिली फ्लेक्स भी थोड़े से स्प्रिंकल कर देंगे और इसमें थोड़े से नमक भी स्प्रिंकल कर देंगे ताकि बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आए। तो इसे हम थोड़ा सा हिला लेते हैं ताकि नीचे से जो है एक जले नहीं। तो ये देखिए ये रेडी है, हम इसे निकाल लेंगे। और दूसरी साइड मैंने तवा चढ़ा दिया, इस पर भी मैंने एक छोटी चम्मच ऑयल डाल दी है। और ये है रोटी रात की बची हुई फ्रेंड्स, रात की बची हुई basi roti बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। आप इसे इस तरह की डिश बनाकर देखें, सब मांग मांग कर खाएंगे, बहुत ही टेस्टी बनती है और बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है। मैं तो अब इसे रोज़ बनाती हूँ और सभी बहुत ही शौक़ से खाते हैं। पहले हमारे यहाँ basi roti फेंक दिया करते थे या तो फिर मुझे ही खाने पड़ते थे। तो ये देखिए मैंने इस तरह से pizza कटर की मदद से इसे कट कर लिया है एक साइड से। और ये मैंने फ्रेश प्याज लिए और इसे मैंने स्लाइसेस में काट लिए हैं। तो आप अपने हिसाब से जितने आपको प्याज के स्लाइसेस लेने हैं ले सकते हैं। इसी तरह से हमने शिमला मिर्च भी ले लिए हैं। बच्चे इसी बहाने सब्जियां प्याज वगैरह खा लेते हैं, वरना ऐसे खाने में तो वो बहुत ही ज़्यादा चिक-चिक करते हैं। वन साइड में हमने थोड़े से केचप लगा दिए हैं, इससे जो हमारे इस नाश्ते का जो टेस्ट है फ्रेंड्स और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। और ये मैं हमने जो एक पॉच बनाकर तैयार किए थे उसे मैं वन साइड में रख लेती हूँ। अब हम इसके ऊपर थोड़े से नमक और काली मिर्च जीरे का पाउडर स्प्रिंकल करेंगे। तो ये देखिए आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर लीजिएगा, आपको जितना ज़्यादा पसंद है उतना आप इसमें कर सकते हैं। आप चाहें तो इसमें और भी अपने मनपसंद की वेजिटेबल वगैरह डाल सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो ये देखिए अब हम क्या करेंगे कि इसे फोल्ड कर लेते हैं और इस तरह से आप नाश्ता बनाएं फ्रेंड्स। pizza burger सभी इसके आगे फेल हो जाते हैं, बच्चे बहुत ही शौक़ से खाते हैं।
और अब आपके हस्बैंड भी इसे मांग मांग कर खाएंगे, कहेंगे कि रोज़ आप इसे बनाइए। मेरे हस्बैंड तो रोज़ इसे ही बनाने के लिए कहते हैं, तो मैं एक्स्ट्रा से दो रोटी बचा कर रखती हूँ इसे बनाने के लिए। ये देखिए, मैं बच्चों को भी लंच में यही देती हूँ फ्रेंड्स। आप चाहें तो ताज़ी रोटी से भी बना सकते हैं, लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी? अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब।